अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, EXERCISE-5.3 का क्वेश्चन नंबर 4 का फोर्थ पार्ट है। इसमें हमने De Morgan's law की एक स्टेटमेंट है A intersection B whole complement, ये फोर्थ पार्ट है जिसमें हमने प्रूव करना है A intersection B whole complement is equal to A complement union B complement. तो ये De Morgan's law की भी एक स्टेटमेंट है। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि U 1 से लेकर 10 तक है, तो हमने सबसे पहले U को हाईलाइट कर लिया। U के अंदर A और B हैं जिनके 3 और 5 एलिमेंट्स कॉमन थे। इसके अलावा A 179 और B 248 थे। तो ये A complete 17935 था, तो ये 3 5 दोनों का कॉमन पोर्शन आ गया। तो सबसे पहले हमने U को हाईलाइट किया था, उसके बाद A के लिए A को हाईलाइट किया था और B के लिए B को हाईलाइट किया था। अब हमने क्योंकि A intersection B का होल कॉम्प्लीमेंट फाइंड आउट करना है, तो सबसे पहले हम A intersection B को फाइंड आउट करेंगे। तो सबसे यहाँ पहले यहाँ पर हम लिखते हैं A intersection B और इसके लिए हम फिगर ड्रॉ करते हैं। फिगर बिल्कुल वैसे ही ड्रॉ होगी जैसे हम पहले कर रहे हैं। सबसे पहले A ड्रॉ करेंगे, फिर B। A और B के जो कॉमन एलिमेंट्स हैं वो 3 और 5 हैं, तो यहाँ पर हम लिखेंगे 3 और 5। उसके अलावा A के बाकी एलिमेंट्स हैं 1 7 9 और B के बाकी एलिमेंट्स हैं 2 4 और 8। और ये U था, U के बाकी एलिमेंट्स जो A और B के अलावा हैं वो 6 और 10 हैं। अब देखें A यहाँ पर हाईलाइट हुआ हुआ है, ये कंप्लीट। तो इस पोर्शन में और इस पोर्शन में अगर हम देखें ये A है और ये B है, तो देखें यहाँ पर 179 मौजूद है, लेकिन यहाँ पर 179 हाईलाइट नहीं है। इसी तरह यहाँ पर 248 हाईलाइट नहीं है, यहाँ पर 248 हाईलाइट है। तो अगर हम इन दोनों फिगर्स को देखें तो इनमें जो कॉमन पोर्शन हाईलाइट हुआ हुआ है वो है 3 एंड 5। तो A intersection B में हम कॉमन पोर्शन जो दोनों का है वो 3 और 5 है, 3 और 5 को हम हाईलाइट कर देंगे। तो इस तरह 3 और 5 हाईलाइट हो गया। अब हम A intersection B का कॉम्प्लीमेंट मालूम करेंगे। तो कॉम्प्लीमेंट हम जानते हैं कि A intersection B का ऑपोजिट set होता है वो, तो हम उसकी फिगर ड्रॉ करने के लिए जो पोर्शन पहले हाईलाइट हुआ हुआ था उसके अलावा बाकी तमाम हाईलाइट कर देंगे।
यानी कि ये यू लिखेंगे, यू के अंदर ए और बी, ये set ए है, ये set बी है, और बाहर सिक्स और टेन थे यू के दो एलिमेंट्स, कॉमन पोर्शन था थ्री और फाइव, और ए के बाकी एलिमेंट्स हैं वन सेवन नाइन और बी के बाकी एलिमेंट्स हैं टू फोर और एट। आप देखें क्योंकि ए इंटरसेक्शन बी का कॉम्प्लीमेंट हमने फाइंड आउट करना है, तो सबसे पहले क्योंकि हमने A intersection B find out किया था जिसमें सिर्फ थ्री फाइव को हाईलाइट किया था, अब क्योंकि कॉम्प्लीमेंट मालूम करना है तो थ्री फाइव के अलावा बाकी तमाम पोर्शन हम हाईलाइट कर देंगे छोड़ के थ्री फाइव को, क्योंकि दो सेट्स एक दूसरे का कॉम्प्लीमेंट कहलाते हैं अगर वो एक दूसरे से ऑपोजिट होते हैं, यानी कि अगर उन दोनों का मिला दिया जाए तो यूनिवर्सल set बन जाता है। तो देखें यहाँ पर हम थ्री फाइव के अलावा बाकी सारे का सारा हाईलाइट कर रहे हैं। आप किसी तरह भी हाईलाइट कर सकते हैं, लेड पेंसिल यूज़ करें तो ज़्यादा बेहतर है। लेड पेंसिल अगर आप यूज़ करेंगे तो आपकी लाइनें अगर तजावज़ कर जाएंगी अपनी हाथ से तो आप उनको रिमूव कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखें ये हमने इसको भी हाईलाइट करेंगे, थ्री और फाइव के अलावा बाकी तमाम हो जाएगा। तो ये मैंने गलती से छोड़ दिया था तो इसको भी हाईलाइट कर दिया। तो देखें यहाँ पर सिर्फ थ्री फाइव बच गया, थ्री फाइव के अलावा बाकी तमाम का तमाम पोर्शन हमने हाईलाइट कर दिया। तो इस फिगर को हम फिगर वन का नाम देते हैं। और तो बाकी अब इसकी राइट हैंड साइड की फिगर ड्रॉ करते हैं। तो राइट हैंड साइड में सबसे पहले ए कॉम्प्लीमेंट है, तो देखें यहाँ पर ये ए है, तो ए का कॉम्प्लीमेंट ए के अलावा बाकी तमाम का तमाम पोर्शन आ जाएगा। सबसे पहले ए कॉम्प्लीमेंट ड्रॉ करते हैं। तो ए कॉम्प्लीमेंट के लिए ये ए के अलावा बाकी तमाम पोर्शन हम हाईलाइट कर देंगे। ये ए है, ये बी है, कॉमन पोर्शन थ्री फाइव है, ये ए और ये बी। तो ए के बाकी एलिमेंट्स थे वन सेवन नाइन, ये तो कॉमन था थ्री और फाइव ए के साथ, बी के साथ सॉरी, और इस तरह बी के बाकी एलिमेंट्स हैं टू फोर एट। तो ए कॉम्प्लीमेंट हमने क्योंकि फाइंड आउट करना है तो ये set ए था, ए का अपोजिट set, यानी कि ए को छोड़ के बाकी सारे का सारा पोर्शन हाईलाइट हो जाएगा। तो इस तरह इसको हाईलाइट कर देते हैं। ये इसमें से निकालना है, बाकी तमाम का तमाम हाईलाइट हो जाएगा। ये अपने साथ बी का भी वो हिस्सा निकाल लेगा जो इसके साथ कॉमन है।
तो इस तरह हमने इसको भी हाईलाइट कर लिया। आप हॉरिजॉन्टल लाइंस भी लगा सकते हैं, यानी कि इस तरह की लाइंस भी लगा सकते हैं या वर्टिकल लाइंस भी लगा सकते हैं। मुझे ये लाइंस लगाने में आसानी होती है तो इस तरह मैं ये लाइंस लगा रहा हूँ। इसी तरह बी कॉम्प्लीमेंट फाइंड आउट करना है तो बी कॉम्प्लीमेंट के लिए बी कॉम्प्लीमेंट की फिगर ड्रॉ करते हैं। बिल्कुल सेम इसी तरह ए आ जाएगा। यहाँ पर ये यू और साथ में सिक्स टेन भी लिख लें तो ज़्यादा बेहतर है। यू सिक्स और टेन, तो ये एक set ए है, एक set बी है। तो ए के एलिमेंट्स है वन थ्री फाइव सेवन और नाइन। बी के एलिमेंट्स हैं टू थ्री लिखा जा चुका है, फोर फाइव भी लिखा जा चुका है और एट। अब बी कॉम्प्लीमेंट मालूम करना है तो बी कॉम्प्लीमेंट के लिए हम वो वाला पोर्शन हाईलाइट करेंगे जो बी के अलावा है बाकी तमाम, क्योंकि बी कॉम्प्लीमेंट का मतलब है बी के अलावा बाकी सारे का सारा। तो बी निकल जाएगा इसमें से, बी के अलावा बाकी तमाम हम हाईलाइट कर लेंगे। अगर गलती से आप लाइन गलत लगा देते हैं तो उसको आपने रिमूव कर देना। कलर भी कर सकते हैं इसको अगर आपके पास टाइम हो पेपर में तो, अदरवाइज आप लेड पेंसिल यूज करें तो ज़्यादा बेहतर है। अब देखें ए कॉम्प्लीमेंट हमारे पास ये ए के अलावा बाकी तमाम का तमाम पोर्शन आ गया और बी कॉम्प्लीमेंट हमारे पास बी के अलावा बाकी तमाम का तमाम पोर्शन आ गया। तो अब हमने राइट हैंड साइड हल करने के लिए A complement union B complement, यानी कि इस फिगर और इस फिगर में दोनों में जो पोर्शन शेडेड हुआ हुआ है उसको हम मिला देंगे। तो देखें A complement union B complement, इन दोनों फिगर्स को हम यूज करेंगे इसमें। तो सबसे पहले यहाँ पर ए ड्रॉ करते हैं, फिर बी, ये यू है और यू के बाकी एलिमेंट्स हैं सिक्स और टेन जो ए और बी का हिस्सा नहीं है। ए और बी, ए में आता है थ्री फाइव, बी में भी थ्री फाइव आता है, इसलिए कॉमन पोर्शन में हमने लिख दिया। ए के बाकी एलिमेंट्स हैं वन सेवन नाइन और बी के बाकी एलिमेंट हैं टू फोर एट। तो अब देखें इन दोनों फिगर्स को हम देखते हैं। अगर यहाँ पर देखें तो आउटसाइडेड एरिया जो है वो शेड हुआ हुआ है और इसमें भी शेड हुआ हुआ है, तो इसमें आउटसाइड एरिया आ जाएगा क्योंकि एक में भी अगर होता तो वो आ जाता। वन सेवन नाइन यहाँ पर शेड नहीं हुए हुए लेकिन यहाँ पर शेड हुए हुए हैं, तो क्योंकि हमने यूनियन लेना है तो किसी एक में होना ज़रूरी है, तो वन सेवन नाइन आ जाएगा हमारे यूनियन का हिस्सा।
इसी तरह 2 4 8 यहाँ पर है लेकिन यहाँ पर नहीं था, इसलिए 2 4 8 भी हमारी जो शेडिंग है उसमें आ जाएगा। लेकिन देखें 3 5 ना तो यहाँ पर शेड हुआ है ना ही यहाँ पर शेड हुआ है, तो जब इनकी शेडिंग को मिलाएंगे तो उसमें भी 3 5 नहीं आएगा क्योंकि दोनों जगह पर 3 5 मिसिंग है। तो इसका मतलब है जब हम शेड करेंगे A union A complement union B complement के लिए तो उसमें ए और बी का जो कॉमन पोर्शन है 3 5 वो नहीं आएगा। अच्छा, कुछ बुक्स पर मैंने इस तरह ऑब्जर्व किया है, कुछ की बुक्स पर, कि उन्होंने पहले क्वेश्चन को हल किया है सिंपल तरीके से, हल करने के बाद फिर उन्होंने उसको शेड कर दिया, तो उस तरह फिर मकसद नहीं रहता। बेसिकली Venn diagram इन सेट्स को समझने का एक आसान तरीका है। ये जितने भी ऑपरेशन हैं सेट्स के ऊपर, अगर ये हम Venn diagram की मदद से देखते हैं तो तस्वीरी तरीके से हम इनको समझ सकते हैं। तो अगर आप हल करके ये Venn diagram ड्रा करते हैं तो उसका फिर कुछ फ़ायदा नहीं होता। तो देखें यहाँ पर ये हमारे पास वन थी, फिगर वन, इसमें भी थ्री फाइव हाईलाइट नहीं हुआ था। इसी तरह यहाँ पर ही हमने टू ड्रॉ की, फिगर टू जो कि क्या है A complement union B complement को शो कर रही है, तो इसमें भी थ्री फाइव हाईलाइट नहीं हुआ, यानी कि ये फिगर और वो वाली फिगर सेम आ गई। तो यहाँ पर हम लिखेंगे from figure one and two A intersection B का whole complement is equal to A complement union B complement. तो इस तरह हमने Venn diagram को यूज करते हुए De Morgan law की एक स्टेटमेंट को प्रूव कर दिया। नेक्स्ट लेक्चर में हम इस क्वेश्चन का जो नेक्स्ट पार्ट है उसमें दोनों साइड्स को Venn diagram की मदद से इक्वल प्रूव करेंगे।